वुष्या के आधिकार आधिनियम में, स्कूल बच्चों को कई तरह के सुविधाईं देने की बात कही गई हैं, लेकिन उत्राखंट के चमूली जिले के गैसन में स्कूल भावनों में खराब निर्माण हो रहा है, जो भावन निर्माण हो रहे हैं स्कूलों में, तो वो दोह यह पढ़ानी को किस तरह से परिशानी होती है परानी में? परिशानी जब बारिस आती है तो बारिस में बहुत परिशान हो जाते हैं आंदी तूफान जघर चलेगा, हमारे दिवालों में तो इतनी दरार है कि कभी हुए द्ढह सकते हैं जिस टोड़ रगय पूरे उपर से वारीष तो वारीष पूरी नीचे पहले पहले टपकता है पानी यौनी अज ली तपकता पूरी बारीष नीचा आ जाती जब बारिस नहीं होती है उस समय तो फिर भी जो ब्रामदे हैं हमारा बार के दूप करती है तो ज़ब बुक्ल करते हैं यह दर के बारे लगब कितने साल से ऐसा हो गावनि स्कूल का 20 साल पहले से जब उक कांप आया था तुमको कुछ परेशानी होती है उससे लेटिंग करते तो बदू आ जाती और हमें साफ करने में बहुत परेशानी होती है कहां जाते हैं लेट जाते हैं तो जैसे कि डिगरी कोलेज का उधर है तो उस साइड हम चले जाते हैं हम चाहते हैं कि पुरानी धरोर हमारी बनी रहे यहां पर इसके जो दिवालों में दरारा आगी है यह पत्थर गिंव हैं तो हम چाहते हैं कि अगर इसका पुणर निर्मान हो जाएक कुछ अगर निर्मान हो जरूरतमान में धीत बहुत अच्छी यहांपर है अब ही भी यहां सोचाले नहीं बना है, बच्चों की खेरने के लिए मैदान नहीं है, पढ़ने के लिए क्लासरूम नहीं है, मैं चाहती हूँ कि यहां क्लासरूम बने और भी तरह की सुविधाएं हैं, इसके लिए आप मुख्यजिला सिक्षा अधिकारी गैरसेन को फॉन कर सिक्स और हमारा सयोग कर सकते हैं, इंडिया अनहर्ड के लिए गैसेन चमोली से मैं लक्ष्वी नौटिया